चॉन डेवी एक अमेरिकी फ्लोसफर, साइकोलोजिस्ट और एजुकेशनल डिफॉर्मर थे जिनका अमेरिका और दुनिया भर में सिक्षा के विकास पर काफी प्रभाव पड़ा वह pragmatism या व्यावारिक स्कूल अब थॉर्ट के leading figures में से एक थे उन्होंने सिक्षा में दो चीजों पर बहुत जादा जोड़ दिया नमबर एक, practical experience और नमबर दो, scientific inquiry पर डेवी का मानना था कि education किसी fixed curriculum पर based नहीं होना चाहिए बलकि education किसी student की need और interest मतलब जरुरोतों और रूची की अधार परता ही होना चाहिए उनका यह भी मानना था कि education democratic और inclusive होनी चाहिए स्कूल एक तरह की community centers की तरह होना चाहिए जहां से community को resources मिल सके और वह society को support कर सके ऐसे सोचिए कि स्कूल से अगर एक student समझदार बनकर निकलता है तो वह आगे जाकर community यानि society की सेवा करेगा या करेगा बले ही वह scientist बनकर हो या फिर farmer या फिर businessman बनकर हो या हो सकता है एक अच्छा teacher बनकर हो जान डीवी के चार ideas ने education पर बहुत प्रभाव डाला ये चार ideas थे experiential learning, progressive education, integrated curriculum और teacher as a facilitator चलिए देखते हैं कैसे नमबर वन, experiential learning डेवी के अनुसार, learning सिर्फ knowledge और skills पर focus नहीं होनी चाहिए बलकि practical experience, real world problem को कैसे solve करें, इन बातों पर अधारित होनी चाहिए डेवी के अनुसार, experiential learning एक cyclical process है जिसकी चार stages होती है, experiencing, reflecting, generalizing और applying जैसा की name से obvious है, experiencing stage में एक learner engage होता है, experiments में reflecting stage में, learner अपने experiment के उपर reflect करता है, सोचता है generalization stage में, learners conclusion draw करता है, जिनको वा future में specific situations में apply कर सके और finally applying stage में, जो भी सीखा होता है, learner उससे real life problems को solve करने में apply करता है progressive education का मतलब यहाँ पर यह है, कि SE education, जिसमें learning student centered हो project based learning हो, और जहाँ education में focus, social responsibility और समाज में आपकी भागी दारी के उपर हो इसी movement को USC में progressive education movement कहा गया DEVI के ideas ने USC में 20th century के progressive education के movement को बहुत support किया जैसा कि हमने अभी तक पढ़ा, कि DEVI तो school को एक community center की तरह देखते थे जहाँ पर ऐसे नागरिंग निकले, जो संसार की problems को solve कर पाए और यही progressive education movement का उद्देश भी था, almost similar DEVI का third idea था integrated curriculum जैसे कि पहले से ही हम जानते हैं, DEVI तो school को एक community center की तरह देखते थे जहाँ पर students को ऐसे responsible, इंसान की तरह ग्रूम किया जाए जो society के लिए contribute कर सके और ऐसा व्यक्टिक कैसे ग्रूम होगा school में? जब school का curriculum इस तरह से design हो, जहाँ पर वह knowledge और skills इखाया जाएं, जिससे कि वह भावी citizen society के लिए contribute कर सके मतलब कि ये school का curriculum, broader society के issues के साथ integrate होना चाहिए उससे अलग नहीं होना चाहिए For example, आजकल हम देखते हैं कि global warming और उससे होने वाले climate change का दुनिया भर में असर पढ़ रहा है अगर DV के अनुसार चलें, तो global warming का topic स्कूल के syllabus में होना ही चाहिए ताकि student उससे सीखें और भाविश में इस समस्या का निदान करें सोचो अगर भारत में students को graduation तक भी global warming के बारे में ना पढ़ा है जाए तो DV का fourth idea था teachers as facilitator मतबकि teacher का role एक facilitator की तरह है DV का कहना था कि teacher को एक instructor की तरह नहीं बलकि facilitator की तरह होना चाहिए ऐसा instructor नहीं जो सारी information student के दिमाग में भर दे और कहें कि इसे memorize करके ले आना exam में तभी आपके अच्छे marks आएंगे बलकि teacher को ऐसा facilitator होना चाहिए जो student को help करें उनके interest को explore करने में world के बारे में उनकी खुद की understanding को develop करने में ना कि अपनी सोच students के उपर थोपने में एक curiosity मुझे भी है चलिए आप लोग बताईए आपके स्कूस में teacher, facilitator थे या फिर एक instructor थे और अगर कोई teacher अच्छा facilitator था या थी तो किसी real life example से बताईए कि वो किस तरह facilitate करते थे चलिए एक छोटे से example की साहिता से समझते हैं कि real life में John Davy का school किस तरह चलता होगा सोच ये एक science का teacher है जिसे अपने students को environment pollution का topic पढ़ाना है बजाए इसके की teacher एक lecture और homework देकर इस topic को finish कर दे teacher DV के ideas से inspire होकर कुछ इस तरह initiate करता है सबसे पहले तो teacher एक field trip करा सकती है school के पास के areas में जहां पर बहुत pollution हो जहां पूरे टाउन के garbage को फेका जाता हो या जहां पर कोई कंदा नाला नहर में गरता हो या फिर आपकी कालोनी में ही कहीं कूडा बिखरा रहता हो उसके बाद teacher किसी expert को बुला कर उनसे environmental challenges के बारे में share करने को कह सकती है इसके बाद teacher बच्चों के चोटे groups बना कर उनसे कहती है कि आप अपनी मनबसंद का environment challenge लें और उसको कैसे resolve कर सकते हैं उस पर reflect करें और अपना project बनाए कोई group शायद household waste segregation पर काम करें कोई water pollution पर etc. and finally groups अपनी अपनी findings को classroom में share करें उसके उपर debate करें जिससे कि उनकी इस topic पर बहतर समझ बने कुछ ऐसा ही होगा जॉन डीवी का school अगर आप ध्यान से देखें तो इस तरह के school education में जॉन डीवी के सभी ideas include होते हैं almost जैसे कि experiential learning यहाँ पर है progressive education है real world problems को solve करना और integrated curriculum भी है और teacher यहाँ पर instructor की तरह नहीं बलकि एक facilitator की तरह काम कर रहा है बच्चों को explore कराने का पूरा chance मिल रहा है friends, I hope जॉन डीवी के यह concept और ideas आपके समझ में आये होंगे फिर मिलते हैं keep learning at the good life